Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, GS two lecture series का 46 नंबर लेक्चर है। आज हम लोग Universal Basic Income के बारे में पढ़ने वाले हैं। फ्रेंड्स, आशा है कि इससे पहले जो भी वीडियोस आए हैं उसको आप सबने देख लिया होगा और उसके नोट्स भी बना लिए होंगे। अगर आपने ऐसा नहीं किया है तो GS-2 का प्लेलिस्ट बना हुआ है, जाइए जो वीडियो नहीं देखे हैं वो खोलिए और उसके नोट्स बिल्कुल से बना लीजिएगा। साथ ही अगर ये वीडियो सीरीज आपको थोड़ा भी पसंद आ रहा है, एक परसेंट का भी ज्ञान हो रहा है और अगर आप चाहते हैं कि UPSC का कोर्स सही टाइम पे पूरा हो जाए तो इसको सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा, नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। साथ ही जब भी क्वेश्चन पूछता हूँ तो कमेंट बॉक्स में आंसर लिखना मत भूलिएगा और एंड तक देखने के बाद इसको लाइक जरूर कर दीजिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो आइए बढ़ते हैं आज के लेक्चर में। तो Universal Basic Income का जो मीनिंग है वो क्या है, देखिए देखिए एक सिंपल में आपको मैं बता दूं कि गवर्नमेंट क्या करती है, अपने प्रत्येक सिटीजन को है कुछ ना कुछ पैसा अगर देती है बिना किसी कंडीशन के, ठीक है, मतलब कोई भी हो, अमीर हो, गरीब हो, लड़का हो, लड़की हो, कोई भी हो, ठीक है, जेंडर से मतलब नहीं है, जात से मतलब नहीं है, क्रीड से मतलब नहीं है, किसी चीज़ से कोई मतलब नहीं है। अगर आप सिटीजन हैं उस कंट्री के तो आप कुछ ना कुछ पैसा जो है रेगुलर बेसिस पे दिया जाएगा, ठीक है। तो वो हो गया Universal Basic Income. तो इसको अगर आप सही शब्दों में लिखें तो कैसे लिख सकते हैं कि government have to pay every citizen a fixed amount of money on regular basis and without any conditionality. तो ये हो गया आपका Universal Basic Income, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए सबसे पहले देखते हैं कि इसके कुछ कंपोनेंट्स हैं, यूबीआई के कुछ कंपोनेंट्स हैं। जो सबसे जो इंपॉर्टेंट है वो है यूनिवर्सैलिटी। इसमें ये यूनिवर्सल है, ठीक है, सबको मिलेगा, ठीक है। पीरियोडिक है, रेगुलर इंटरवल पे मिलेगा सबको। पेमेंट टू इंडिविजुअल्स, एक एक व्यक्ति को मिलेगा, ठीक है, पूरे परिवार को नहीं, हर एक एक व्यक्ति की बात होती है यहाँ पे। पेमेंट जो है वो कैश में मिलेगा और अनकंडीशनल होगा, कोई कंडीशन नहीं होगा इसमें, ठीक है। शहर में रहने वाले, गांव में रहने वाले, ट्राइबल्स, नॉन ट्राइबल्स, कोई इससे नहीं है। अगर आप सिटीजन हैं तो आपको मिलेगा, सीधी सी बात है। तो ये सब कंपोनेंट है उसके, ठीक है, समझ गए। तो ये सब चीज अगर कोई फुलफिल कर रहा है तो वो आएगा किसके अंडर, यूबीआई के अंडर आएगा, ठीक है, Universal Basic Income के अंडर आएगा। देखिए सबसे पहले देखते हैं कि कुछ ऐसी कंट्रीज हैं जो इसको फॉलो करती है, इसका कॉन्सेप्ट लेके आई थी। तो केन्या, ब्राजील, फिनलैंड और स्विट्जरलैंड, इन लोग ये ये जो कंट्री जो है मिल करके जो है ये कॉन्सेप्ट लेके आई थी। अभी भी पता है ब्राजील में बहुत ज़्यादा इसकी जो है व्यवस्था की गई है, ठीक है, समझ गए, Universal Basic Income की। जैसे अपने यहाँ पीडीएस सिस्टम है ना, वैसे नहीं होता, वहाँ पे पैसा दे देते हैं, जा करके अपना खरीद लीजिए, ठीक है। तो इस तरीके से तो आप इस चीज़ को समझ सकते हैं। कुछ ऐसे सपोर्टर्स हैं जिन्होंने Universal Basic Income को सपोर्ट किया है। उसमें जो सबसे पहला नाम आता है वो आता है इकोनॉमिक्स है, एक इकोनॉमिक्स के नोबेल लॉरेट हैं, एक इकोनॉमिक्स हैं, उनका नाम है पीटर डायमंड और क्रिस्टोफर पिसराइट्स, ठीक है। तो क्रिस्टोफर पिसराइट्स एंड पीटर डायमंड, ये इन लोगों का कहना है कि इस Universal Basic Income जो है वो देना चाहिए। साथ में ही कुछ टेक्नोलॉजी के लीडर्स हैं जैसे मार्क जुकरबर्ग हो गए, ये फेसबुक वाले भाई साहब है ना, उसके बाद में इलोन मस्क, अभी तो ट्विटर भी इनका है, टेस्ला भी इनका है ना, तो ये इलोन मस्क साहब और मार्क जुकरबर्ग, इनका कहना है कि नहीं Universal Basic Income होना चाहिए, तो ये लोग सपोर्ट करते हैं इस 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 चीज़ को, ठीक है। चलिए, तो कुछ डेटा अगर हम देखें तो अगर बात करते हैं कि कितना पैसा जो है भारत का इसमें खर्च हो जाएगा। देखिए अभी जितना जीडीपी चल रहा है भारत का उसके हिसाब से 4.9% जीडीपी जाएगा, four percent, four point nine percent GDP यदि प्रत्येक व्यक्ति को हर एक साल सात हजार छह सौ बीस रुपये यानी seven thousand six hundred twenty rupees अगर प्रत्येक व्यक्ति को प्रति, प्रति क्या कहते हैं ईयर पर साल हर एक प्रति क्या कहते हैं वर्ष अगर दिया जाए तो भारत के जीडीपी का 4.9% अभी लगेगा। ये अभी नीड बता बताया जा रहा है कितना नीड है, ठीक है। एक मोटा मोटी कैलकुलेशन का किया गया तो उसके हिसाब से, ठीक है। चलिए तो अब देखते हैं कि क्या इसका प्रोज है क्या कॉन्स है। देखिए तो प्रोज की अगर बात करें, पॉजिटिव पॉइंट्स की अगर बात करें तो ये होता है सबसे पहला कि फाइनेंशियल सिक्योरिटी है। फाइनेंशियल सिक्योरिटी का मतलब होगा कि व्यक्ति से फाइनेंशियली सिक्योर हो जाएगा, उसको ये नहीं टेंशन रहेगा कि हमको कमाना है, उसके पास पैसा तो आएगा ही, तो वो और भी काम में जो है अपना ध्यान बटा सकता है। इसके बाद जो है दूसरा जो इसका पॉजिटिव पॉइंट है वो है रिड्यूस लीकेज। जैसे जैम ट्रिनिटी, अब जैसे मान लीजिए कोई योजना आती है जिसमें पैसा देने की बात आती है तो उसमें क्या होता है अलग अलग लेयर से पैसा पास होता है, ठीक है। लेयर इन द सेंस कि अब सेंटर से स्टेट में आएगा, स्टेट से फिर आपका डिस्ट्रिक्ट में जाएगा, डिस्ट्रिक्ट से फिर विलेज में जाएगा। तो इस चक्कर में क्या होता है पैसा जो है वो मतलब घोटाला हो जाता है, मतलब लीकेज हो जाता है। आपने सुना होगा कि बहुत अच्छा एक बहुत अच्छा एक सेइंग था हमारे जो एक्स प्राइम मिनिस्टर थे राजीव गांधी जी, वो क्या कहते थे अगर एक रुपया सेंटर से चलता है तो जब जब नीचे तक नीचे लेवल पे पहुंचता है तो सिक्स सिक्सटीन पैसे मिलते हैं। मतलब समझिए कि चौरासी पैसा जो है रास्ते में ही जो है वो मिल बांट के खा लेते हैं वो लोग। तो ये लीकेजेस का जो जो एक इशू था वो रिड्यूस हो जाएगा। क्यों? क्योंकि भारत में जनधन आधार मोबाइल जैम ट्रिनिटी इसकी व्यवस्था कर दी गई है, पैसा जो मिलेगा डायरेक्ट अकाउंट में मिलेगा, तो किसी तरीके की लीकेज की व्यवस्था इसमें नहीं देखी जा सकती है, ठीक है। लीकेज का कोई स्कोप नहीं रह जाएगा, ठीक है। चलिए फिर कहते हैं कि give choice to the citizen about their needs. Citizen का नीड जैसा है उस हिसाब से वो खर्च कर सकता है। अगर वो व्यक्ति चाहे तो उस पैसे से अच्छा काम भी कर सकता है, अगर व्यक्ति चाहे तो उसके उससे बुरा काम भी कर सकता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। अगला है कि इंक्रीज परचेजिंग पावर। देखिए जैसे ही पैसा लोगों के साथ हाथ में आएगा तो उसका खरीदने का क्षमता बढ़ जाएगा, परचेजिंग पावर बढ़ जाएगा। इससे क्या होगा, डिमांड बढ़ेगा। अब मान लीजिए कोई किसान है, उसके उसका बनियान फटा हुआ है, वो बनियान नहीं खरीद रहा है, क्यों? क्योंकि उसके पास पैसे नहीं है। अब पैसे आएंगे तो वो बनियान खरीदेगा। अब जो बनियान उसने खरीदा है वो बनियान बनाने वाली कंपनी का डिमांड के पास डिमांड जाएगा, तो क्या हो रहा है, अब हर एक किसान अगर बनियान खरीद रहा है तो इससे क्या होगा कि इससे डिमांड बढ़ेगा। जैसे ही डिमांड बढ़ेगा तो इकोनॉमी भी वैसे ही बढ़ेगी, ठीक है। डिमांड सप्लाई का कॉन्सेप्ट आपको पता होगा, ठीक है। तो ये क्या होता है एक तरीके से डिमांड को पुश करने में, इकोनॉमी को पुश करने में, परचेजिंग पावर को पुश करने में जो है बहुत अच्छा योगदान निभा सकती है। कौन? यूबीआई यानी कि Universal Basic Income. चलिए साइकोलॉजिकली अगर बात करें तो ये एक साइकोलॉजिकल सेटिस्फेक्शन का जो है भावना जो है सिटीजन के अंदर डालता है। मान लीजिए कि किसी के किसी को डाउन ट्रोडन है और उसको उतना पैसा सालाना आना है तो वो थोड़ा सा निश्चिंत रहेगा, मेंटली फ्री रहेगा, ठीक है। तो एक साइकोलॉजिकल सेटिस्फेक्शन भी होता है और साथ में फाइनेंशियल इंक्लूजन भी होता है। क्या मतलब? देखिए जनधन आधार जो ये वाला अकाउंट तो खोल दिया, लेकिन फाइनेंशियल इंक्लूजन कब होगा? जब उसमें पैसा अकाउंट में पैसा जमा होगा, पैसा उससे निकाला जाएगा, अलग अलग बैंकिंग फैसिलिटी का यूज किया जाएगा, तो जब उसको पैसा रहेगा तब ना वो काम करेगा। एक गरीब आदमी क्या कैसे काम करेगा? तो उसको तो पैसा जब दिया जा रहा है Universal Basic Income के माध्यम से, तो वो फाइनेंशियली इंक्लूडेड हो जाएगा। ये वो फाइनेंशियल इंक्लूजन का क्या होगा, एक अच्छा जरिया बनेगा, ठीक है। तो इसीलिए यूबीआई को क्या कहते हैं, this is a good source for financial inclusion, ठीक है। ये भी एक पॉइंट आप प्रोज में याद रखिएगा। इससे बेटर गवर्नेंस हो सकता है। गवर्नेंस बेटर कैसे होगा, जरा इसको समझते हैं। देखिए गवर्नेंस बेटर होने का मतलब क्या होगा, शासन व्यवस्था सही होगी, ठीक है। जो अ, सत्ता चलाया जा रहा है सरकार के द्वारा वो अच्छा होगा। कैसे? क्योंकि आप पैसा जो है डायरेक्ट अपने जो है जनता के हाथ में दे रहे हैं, तो जनता उसको प्रूडेंटली खर्चा कर पाएगी। सप, सपोज कीजिए किसी के पास में पाँच हजार रुपये हैं, उसके घर में अनाज है, तो खाने के लिए तो अनाज है उसके पास में, ठीक है, लेकिन उसके बच्चे को पढ़ने के लिए उसके पास पैसे नहीं थे। अब वो पाँच हजार रुपये हैं उसके पास में मान लीजिए, तो वो पाँच हजार रुपये जो उसको यूबीआई से मिले थे मान लीजिए, तो वो यूबीआई वाला पैसा वो अपने बच्चे को पढ़ाने में खर्चा कर सकता है। तो अब देखिए, अब पढ़ाने में खर्चा करेंगे या फिर हेल्थ में खर्चा करेंगे, समझ रहे हैं? तो इससे गवर्नेंस भी ईजी होगा। कैसे ईजी होगा? एक तो ये मतलब एक तो सामाजिक सुधार हो रहा है, दूसरी चीज ये हो रही है कि अब जैसे गवर्नर सॉरी सत्ता को, सरकार को, गवर्नमेंट को क्या करना होता है, हर एक दिशा में जो ध्यान देना पड़ता है। तो अगर इस तरीके का यूबीआई कर दिया जाएगा तो और भी जो जो एक्स्ट्रा जो स्कीम्स दिए गए थे उसको कम कर, तो मतलब जो प्रसार था, जो ज़्यादा हमारा मैन पावर, हमारा ह्यूमन रिसोर्स जो खर्चा हो रहा था, वो भी सिमट के इसके ऊपर फोकस हो जाएगा, तो गवर्नेंस बेटर हो जाएगा इससे। समझ गए इस चीज़ को? मैंने हर एक दिशा में जो फैला हुआ हमारा शक्ति है वो फोकस्ड हो जाएगा, कहने का मतलब ये है, ठीक है। चलिए फिर कहते हैं कि सपोर्ट ड्यूरिंग शॉक्स। कोई भी शॉक आता है, जैसे मान लीजिए डिजास्टर हो गया, पेंडेमिक हो गया, जैसे कोविड नाइन्टीन हो गया, इसमें कितने लोगों ने अपनी नौकरी खो दी, है ना। तो इस इस टाइप की सिचुएशन में जो है ये सपोर्ट करने का काम करेगा। लोग देखिए ऐसा नहीं है कि लोग काम नहीं कर रहे, काम करेंगे, लेकिन अगर ये एक्स्ट्रा पैसा आ रहेगा तो लोग थोड़ा सा मेंटली सेटिस्फाइड रहेंगे, ठीक है। तो ये शॉक्स के दौरान भी क्या क्या करेगा, हेल्प करने का काम करेगा, ठीक है। इससे इनइक्वलिटी भी डिक्रीज होगा, ठीक है। इनइक्वलिटी डिक्रीज करने का मतलब कोई भी हो, कास्ट, क्रीड, जात जात पात, धर्म, कुछ भी हो, कोई मतलब नहीं होता है उससे। मतलब हर एक व्यक्ति को मिलना है, है ना? तो इससे इनइक्वलिटी क्या होगा, कम होगा। जो गरीब तबके का आदमी है, अगर हम अगर हम बात करें कि डाउन ट्रोडन जो है ग्रुप से अगर वो बिलोंग कर रहा है उसको भी, और एक अपर क्लास से जो ग्रुप कर रहा है उसको भी, सबको मिलना है। तो एक तरीके से इनइक्वलिटी जो है यहाँ पे ये डिक्रीज हो जाएगी, कम हो जाएगी। इसके बाद में कहते हैं कि no error of exclusion and inclusion. देखिए नाम जोड़ देना, नाम घटा देना, ये सब नहीं। आप देखिए कई बार देखिएगा कि पीडीएस में नाम हटा दिया, कई बार देखिएगा कि चुनाव के टाइम पे इलेक्शन में आपका नाम मतदाता सूची से कट जाता है कई बार जो है ना, तो आपको ये एक्सक्लूड और इंक्लूड का भी टेंशन होता है। लेकिन इसमें क्या रहेगा कि आप सिटीजन हैं भैया, आपको मिलेगा, सीधी सी बात है, कोई टेंशन ही नहीं है इंक्लूजन एक्सक्लूजन का, सबको मिलना है, समझ गए। तो एक तरीके से ये भी एक इसका पॉजिटिव पॉइंट है कि कोई एक्सक्लूजन इंक्लूजन का खतरा नहीं है। लेकिन कुछ इसके कॉन्स भी हैं, कुछ इसके आ, क्या कहते हैं निगेटिव जो पॉइंट्स हैं वो भी आपको देखना है। तो पहला है रिलक्टेंस टू वर्क। जब पैसा कंफर्म हो जाएगा तो लोग काम करने की इच्छा कम रखेंगे। जब पैसा हाथ में होगा तो लोग खर्च ज़्यादा करेंगे, खर्च ज़्यादा करेंगे तो डिमांड बढ़ेगा, डिमांड बढ़ेगा तो इन्फ्लेशन भी बढ़ जाएगा, सीधी सी बात है। फिर increase fiscal burden of on government. देखिए ये तो बात है, जैसे गवर्नमेंट ये यूबीआई शुरू करेगी तो जैसे मैंने कहा कि फोर पॉइंट समथिंग परसेंट जो है सरकार का वो ऐसे खर्चा होने वाला था, जबकि अभी बहुत कम अमाउंट एनुअली दिया जाता है। अगर थोड़ा सा बढ़ा देंगे तो जीडीपी कहाँ भागेगा आपको पता नहीं है, ठीक है। मतलब कि फिजल बर्डन जो गवर्नमेंट पर बहुत ज़्यादा फिर बढ़ सकता है, ये भी एक पॉइंट आपको नोट डाउन करना है। फिर होता है डिस्गाइज एम्प्लॉयमेंट। डिस्गाइज एम्प्लॉयमेंट समझते हैं ना क्या होता है? जैसे डिस्गाइज एम्प्लॉयमेंट का मतलब होता है कि मान लीजिए कोई फर्म है, जैसे मान लीजिए मैं आपको एग्जांपल एग्जांपल से समझाता हूँ कि इस फर्म में पचास लोगों की व्यवस्था आम की जरूरत है, लेकिन इतने यहाँ पे एक गांव है जहाँ पे पाँच सौ लोग अवेलेबल हैं, तो अब ये पाँच सौ लोग तो बेरोजगार हैं, कोई काम नहीं है इनको, तो ये क्या करेंगे, चलो इसमें काम कर लेते हैं। अब ये जरूरत पाँच सौ पचास का ही था, अब चले गए पाँच सौ काम करने के लिए, तो क्या हो रहा है, इसको बोलते हैं डिस्गाइज एम्प्लॉयमेंट अनएम्प्लॉयमेंट। मतलब ये हुआ, एक खेत है, एक खेत का मतलब धान अगर उखाड़ना है वहां से तो मतलब पांच आदमी काम कर सकता है, देखिएगा कि उसमें पचास आदमी लगा हुआ है। तो इस तरह का जो काम जरूरत से ज्यादा आदमी जब उस काम में लग जाएगा तो वो भी एक तरीके का अनएम्प्लॉयमेंट ही है, ठीक है। तो ये हो गया डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट, मतलब लोगों को पैसा आ रहा खाली है तो सस्ते में काम कर रहा है फ्री में, ठीक है। तो ये भी चीज़ एक तरीके से अनएम्प्लॉयमेंट है। बेगारी बोलते हैं ना, बेगारी, बेगारी समझते हैं, बेगार का काम करना, तो वो भी एक तरीके का यही है, डिस्गाइज इन अनएम्प्लॉयमेंट ही है। चलिए फिर होता है attitude towards work turns as laziness. हाँ, लोगों का जो काम के प्रति जो है एक निष्क्रियता का भाव आ जाएगा, लेजीनेस होगा, वर्क को करने का एटीट्यूड नहीं रह जाएगा लोगों का, ठीक है। मतलब जहाँ वर्क करना चाहिए था वहाँ ये लोग लेजी होना शुरू हो जाएंगे। पैसा कंफर्म है, ठीक है, हमारे यहाँ कहावत है कि खोरे मंगला परल रह, क्या मतलब कि खाओ और सोए रहो, तकिया लगा के अरल रह, तकिया लगाओ और अरे रहो, ठीक है। तो इस तरीके का सिचुएशन जो है डेवलप हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए लोकोक्ति जो होता है ना वो बहुत चीज़ आपको मतलब बताता है, ठीक है, वो ऐसे ही नहीं बोल दिया गया है। आप देखिएगा कि उसको आप रिलेट कीजिएगा तो बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा, वो आपको मतलब आँख खोलने में बहुत सहायता करता है, ठीक है। फिर है अवेलेबिलिटी ऑफ चॉइस, आप आपके पास चॉइस है तो आप क्या कीजिएगा, utilise as a negative things. मैंने आपको कहा कि आप गैम्बलिंग भी कर सकते हैं, आप दारू पी लीजिएगा, गांजा पी लीजिएगा, ठीक है, समझ गए। तो अ, अगर आप निगेटिवली यूज कीजिएगा तो फिर तो वो गलती का कारण हो गया, फिर वो आपको पतन की ओर ले जाएगा, ठीक है। तो ये भी एक पॉइंट जो है नेगेटिव है। और नेगेटिव पॉइंट है कि इट इज टेम्पोररी सॉल्यूशन है, कोई पर, जो परमानेंट सॉल्यूशन तो है नहीं, ठीक है, टेम्पोररी सॉल्यूशन है, ठीक है। इससे पॉवर्टी कम जरूर होगी लेकिन ये टेम्पोररी है। आप मछली पकड़ना नहीं सिखाइए, सिखा रहे हैं लोगों को, आप मछली पकड़ के दे रहे हैं, ठीक है। तो ये इस तरीके की बात है। May increase ineffective resource allocation, हाँ रिसोर्स एलोकेशन जो है वो इनइफेक्टिव इन, इन, इनइफेक्टिव होने लग जाएगा। मतलब जहाँ खर्चा होना चाहिए था, जिस मद में खर्चा ज़्यादा होना चाहिए तो वहाँ कम होगा, और जहाँ नहीं होना चाहिए तो वहाँ ज़्यादा होने लग जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके का मतलब सेंट्रल लेवल पे अगर हम बात करें कि किसी मान लीजिए एजुकेशन में ज़्यादा खर्चा होना था तो वहाँ से कटौती कर दिया थोड़ा सा पैसा, क्योंकि सरकार को तो देखिए टैक्स का एक निश्चित प्रतिशत होता है, उससे ज़्यादा टैक्स आप चाह के भी नहीं ला सकते हैं, ठीक है। तो उतना ही पैसा में तो बांटना है, सब जगह से कटौती करेगा तब ना बांटेगा, ऐसा तो नहीं है कुबेर का भंडार तो नहीं है। तो ये क्या हो रहा है कि जहाँ रिसोर्स एलोकेशन एजुकेशन में हेल्थ में ज़्यादा करने की आवश्यकता है, वहाँ से हम काट काट रहे हैं अलग अलग जो फील्ड है वहाँ से अलग अलग डिपार्टमेंट से हम पैसा काट रहे हैं और उसको जो हम इसमें क्या कर रहे हैं, इंक्लूड कर रहे हैं, समझ रहे हैं। तो एक तो ये चीज़ हो गया। उसके बाद में जो है दिस, तो ये भी एक याद रखिएगा। फिर है इंक्रीज वेस्टफुल स्पेंडिंग, हाँ फालतू का खर्चा जो है वो बढ़ जाएगा, सीधी सी बात है, हाथ में पैसा रहेगा तो पैसा काटता है, उड़ता नहीं, उड़, उड़ता उड़ने लगता है पैसा पे, ठीक है। वोट बैंक पॉलिटिक्स इंक्रीज, हाँ सब अब जो है रेवड़ी कल्चर आ जाएगा, वोट बैंक पॉलिटिक्स जो है बढ़ने लग जाएगा। अभी सेंट्रल लेवल पे यूवीआई हो जाएगा, फिर स्टेट लेवल पे आ जाएगा, तो इस तरीके से जो है वोट बैंक पॉलिटिक्स जो है वो बढ़ जाएगा, समझ गए। फिर आएगा उसमें भी मान लीजिए अगर पॉलिटिक्स अगर उसका ज़्यादा बढ़ने लग गया तो कर देगा कि उसमें भी कोटा सिस्टम लगा देगा, फलाने जाति को इतना पैसा, चलाने जाति को इतना पैसा। तो आप समझ रहे हैं, तो पॉलिटिकल लोगों से का दिमाग कहाँ पे क्या निकाल देगा एक नया फार्मूला कोई नहीं जानता है, ठीक है। तो उसका तो बात ही छोड़ दीजिए, समझ गए। तो इस तरीके से इसका प्रोज एंड कॉन्स है। अगर वे फॉरवर्ड की बात करें तो आप इसको अपने तरीके से भी लिख सकते हैं। तो इसमें कहते हैं कि UBI just a temporary solution, जैसा कि मैंने कहा, it should be implemented after having suitable data of poor vulnerable women, old age people, people with disability and children. जब तक इन लोगों का पुअर जो है vulnerable womens, old age people और पीडब्ल्यूडी जो मतलब पब्लिक पीपल विथ डिसेबिलिटी हो गए, इसके ऊपर मैंने बहुत अच्छा लेक्चर बनाया हुआ, देख लीजिएगा। उसके बाद चिल्ड्रेंस, इन लोगों का प्रॉपर डेटा नहीं होगा ना तब तक जो है इस चीज़ को लागू नहीं करना चाहिए। गवर्नमेंट को क्या जरूरत है, government need to invest in capacity building, capacity building कीजिए, स्किल एनहांसमेंट, एनहांसमेंट कीजिए, डायरेक्ट पैसा मत दीजिए। So it is better to catch, teach how catch fish than giving the fish directly, जैसे कि मैं हमेशा कहता हूँ, ये लाइन आप याद कर लीजिएगा, ठीक है। कंक्लूजन जो मैंने वे फॉरवर्ड में लिखा उसी को आप यहाँ पे रिप्लिकेट कर सकते हैं, सेम चीज भी छाप दीजिएगा ना तो भी कंक्लूजन में काम हो जाएगा। लेकिन ये याद रखिएगा, वे फॉरवर्ड अगर इसमें लिखिएगा तो कंक्लूजन नहीं लिखेगा, कंक्लूजन लिखिएगा तो वे फॉरवर्ड नहीं लिखेगा, ठीक है। अगर वे फॉरवर्ड भी लिख रहे हैं कंक्लूजन भी लिख रहे हैं तो थोड़ा सा डिफरेंट कीजिएगा, वे फॉरवर्ड कुछ जो है डिफरेंट कीजिएगा तब, ठीक है। चलिए, तो आज के लेक्चर में इतना ही था बस। Please like share comment subscribe कर दीजिएगा और इसको स्कैन करके जो मेरा टेलीग्राम का ग्रुप है वो ज्वाइन कर दीजिएगा, ठीक है। सब्सक्राइब जरूर कीजिए, अब इसी से मोटिवेशन होगा हमारा, ठीक है। व्यूज और, और क्या कहते हैं सब्सक्राइब, ये दो चीज़ जो है ना बहुत इंपॉर्टेंट है मेरे लिए। शेयर कीजिएगा तभी ये चीज़ होगा, ठीक है, और लाइक वगैरह कर दीजिएगा तभी लोगों के सामने पहुंचेगा। तो कुल मिलाकर के आपको करना कुछ नहीं, फ्री का काम है, एक दो मिनट लगेगा सब कुछ करने में, ठीक है। चलिए समझ गए, तो आज के लेक्चर में इतना ही। Take care, bye bye, all the very best for the future. मिलते हैं अगले लेक्चर में, पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए।